हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे कि पीएन जंक्शन डायोड को photodiode की तरह कैसे यूज़ किया जाता है। तो photodiode क्या होता है, एक स्पेशल टाइप का पीएन जंक्शन डायोड होता है जो कि यूज़ किया जाता है डिटेक्ट करने के लिए, ऑप्टिकल सिग्नल्स को डिटेक्ट करने के लिए उसका यूज़ किया जाता है। ये हमेशा रिवर्स बायस होता है, जैसे लाइट एमिटिंग डायोड को हम फॉरवर्ड बायस में यूज़ करते हैं और वहाँ पे कंसंट्रेशन को हाई रखते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये रिवर्स बायस होता है और जो कि फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनाया जाता है। तो it is it is a special type of junction diode used to detect optical signals. It is reverse bias PN junction, reverse bias PN junction made from photosensitive materials. Photosensitive materials. जो ये जो है फोटोसेंसिटिव मटेरियल से बनाए जाते हैं। अब हम इसकी वर्किंग को देखते हैं ये किस तरीके से वर्क करता है। तो जैसे हमने एलईडी में देखा, एलईडी में क्या था कि अगर एक इलेक्ट्रॉन एक होल से कंबाइन करता है तो क्या करता है, एनर्जी को रिलीज करता है। लेकिन ये क्या करता है, एनर्जी जब हम उस पर फोटोन डालेंगे, जब एनर्जी देंगे तब क्या होगा, वो वर्क करता है, उसमें करंट बनता है। तो ये क्या होता है कि जब हम एक एटम है उसमें एनर्जी दे रहे हैं, तो एनर्जी दे रहे हैं तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जो है वो उससे बाहर निकल जाता है। तो ये इस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। तो कैसे काम करेगा, एक पीएन जंक्शन डायोड लिया हमने, ये इसका डिप्लीशन रीजन है, ये पी टाइप सेमीकंडक्टर है और ये एन टाइप सेमीकंडक्टर है, और ये इसके बीच में डिप्लीशन रीजन है। यहाँ पे हमने एक ट्रांसपेरेंट विंडो बना दी क्योंकि हमें यहाँ पे लाइट देनी है, इसमें एनर्जी देनी है, ट्रांसपेरेंट विंडो। अब हम क्या करते हैं, इसमें फोटॉन्स देते हैं, इसमें एनर्जी देते हैं। तो क्या होगा, जो ये डिप्लीशन रीजन है, इस डिप्लीशन रीजन में क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। इसमें इलेक्ट्रॉन्स और होल कंबाइन होके कंप्लीट एटम बन गए। अब उस एटम को हम क्या कर रहे हैं, एनर्जी दे रहे हैं, एच न्यू उसको एनर्जी दे रहे हैं। तो क्या होगा, वहाँ पे एक होल और एक इलेक्ट्रॉन बन जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्साइट हो जाएगा और उस एटम को छोड़ के बाहर निकल जाता है। तो क्या होता है, एक होल क्रिएट हो गया, एक इलेक्ट्रॉन क्रिएट हो गया। और जब हमने इसको कंबाइन किया है तो क्या है, ये वाला जो सेमीकंडक्टर है पॉजिटिव हो जाता है और यहाँ पे नेगेटिव, तो इसमें इस डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रिक फ़ील्ड बन जाता है। तो जैसे ही ये क्रिएट होता है तो हम ये क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन है वो पॉजिटिव की तरफ़ चला जाता है और होल जो है वो पी टाइप सेमीकंडक्टर की तरफ़ चले जाता है। तो ये यहाँ को जाने लग जाता है और ये यहाँ को जाने लग जाता है। और हम क्या करते हैं, इसमें एक इसमें एक रजिस्टर लगाते हैं और एक गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं देखने के लिए कि करंट फ्लो हो रहा है नहीं हो रहा है। तो ये क्या होता है, यहाँ से नेगेटिव की तरफ़ जाने लगता है, तो यहाँ से एन टाइप सेमीकंडक्टर की तरफ़ जाने लगता है। फिर हम इसको क्या करते हैं, रिवर्स बायस कर देते हैं। हमने इसको पी को नेगेटिव से कनेक्ट कर दिया और एन को पॉजिटिव से कनेक्ट कर दिया। तो क्या हो गया कि ये ज़्यादा से ज़्यादा अब क्या होगा, इसमें हमने इलेक्ट्रिक फ़ील्ड दे दिया ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो क्या होता है, ये जो होल्स हैं वो यहाँ से इधर जाने लगेंगे, या हम कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन्स है ये इस डायरेक्शन में जाने लगे, या फिर हम कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है वो इस डायरेक्शन में जाके यहाँ से इस पी टाइप सेमीकंडक्टर में जाता है। तो हम जितना ज़्यादा एनर्जी देंगे उतने ज़्यादा क्या होता है, यहाँ से जो एटम है वो टूटते हैं और क्या देते हैं, हमें एनर्जी देते हैं। तो इस तरीके से ये वर्क करता है photodiode. हमने क्या करा, इसको एनर्जी दी। एनर्जी देने के बाद क्या होता है, जो इसमें एटम्स होते हैं वो ब्रेक होने लग जाते हैं, होल्स और इलेक्ट्रॉन क्रिएट करते हैं, और हम इसको रिवर्स बायस कर देते हैं, इसी डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड अप्लाई कर देते हैं, पोटेंशियल अप्लाई कर देते हैं। तो क्या होता है, होल्स जो हैं इस तरीके से इधर से इधर जाने लगते हैं और सर्किट में करंट फ्लो होने लगता है। तो इसका जो यूज होता है ये बर्गलर अलार्म्स में, नोट काउंटिंग में। जैसे ही हमने विंडो ऑफ कर दी तो क्या होगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन नहीं जाएँगे, इधर उधर नहीं जाएँगे, होल्स नहीं जाएँगे, तो करंट फ्लो नहीं होगा। तो क्या करते हैं, जैसे नोट रख दिया हमने, तो जैसे ही यहाँ से लाइट जा रही है, यहाँ पे एक डिटेक्टर रख दिया, बीच में नोट रख दिया, तो जैसे एक नोट आया तो उसने यहाँ पे काउंट कर दिया, फिर वो हटा, फिर सिग्नल चला गया, फिर दूसरा आया तो फिर उसने काउंट करा, फिर हट गया, फिर सिग्नल चला गया। तो इस तरीके से बर्गलर अलार्म या नोट काउंटिंग में इसका यूज किया जाता है और ट्रैफिक काउंटिंग में भी इसका यूज किया जाता है। तो ये होता है photodiode. ये एलईडी का बिल्कुल उल्टा है। वहाँ पे क्या था कि एक इलेक्ट्रॉन एक होल से मिलता है तब एनर्जी रिलीज होती है, यहाँ पे हम एनर्जी देके क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन और होल को अलग अलग करते हैं। तो ये है photodiode और उसकी यूजेस।